दीन नीज ब्राट यू बाई दीपक जुएलर लगकर बजार सोलर 98160 78655 डीन नीज नेटवर्क के नया चहरा एपिसोड में आज हम आपको मिलवाने वाले हैं बॉड नंबर दस की निवासी सावित्री घुलेरिया से जिनोंने बीजेपकी टिकेट के लिए आवेदन किया है नमस्कार मेरा नाम सावित्री घुलेरिया बॉड नंबर दस से मैं संभावित परत्याशी हूं मैं स्वस्थ्या विभाग में मेर्टन के पद से रिटायर हुई हूँ मेरा जन्द सेवा का पहले सी ही सौभाव है मैंने अपनी सेवाएं बड़ी मानदारी से की जिसकार मुझे बर्तमान सरकार ने उत क्रिष्ट कारे के लिए समानित किया है अप्टर रिटायरमेंट मैंने पार्टी की मेंबर पार्टी की सदस्ट्या ग्रहन की और मेरा परिवार जो है भाजपा की विचारदारा से स्वंद्र रखता है वार नमबर दस में मैं जब लोगों से मिली तो भौट सारी समस्या है पानी की समस्या और रस्तों की समस्या है, सर के कनारे फुटवात नहीं है बच्चों के लिए चलने के लिए, जैसे बच्चे स्कूल से आते हैं, ओल्ड एज के लोग आते हैं, उसमें और जो सिब्रेज की हैं, स्टेट लाइट की हैं, सैनिटेशन की हैं, यह मुझे बहुत सी समस्या हैं, लोगों ने आपने समस्यां के बारे में अवगत्त कराया, जो मुझे वार में समस्या दिखी, सबसे पहले तो स्टेट लाइट की बहुत हुए, जब अंधेरा चा जाता तो अंधेरा रहता है, दूसरे सडकों में पूरी ड्रेनेज नहीं, पाने जैसे खड़े बढ़े रहते हैं, और ना ही CCTV कैमरें, जिस वज़ा से हमारी महला हैं, और बच्चे यां सुरक्षित नहीं है, और पार्क नहीं है, जिस से बच्चे हमारे बच्चे और ओल्ड एज यंग पार्क में थोड़ा सा अपना टाइम स्पैंड कर सके, पार्षद होने के नाते मैं सबसे पहले समस्या का निमार्न करूंगी, जो इस बार में समस्या हैं, मेरा सबसे पहले ध्यान स्वस्ता, सुरक्षा और लाइट की तरफ रहेगा, मैं अपना पूरा सहोगी दूँगी, सबसे पहले मैं अपने बार के लोगों के साथ इंटरक्षन रखूंगी, और उनकी प्रॉब्लम, हर प्रॉब्लम को उनकी सुनूँगी, उनकी प्रॉब्ल तो मैं आपको विश्वास दिलाती हूं कि मैं जैसे अपनी जन सेवाएं स्वस्थे विभाग में बड़ी इमानदारिशे की ही वैसे ही मैं वार नमबर दस की जनता की सिवाएं पूरी इमानदारिशे अपनी कारों का निर्वाय करूँ